Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में राष्ट्रकूट शासकों की कला के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, जो टॉपिक हम आज पढ़ने जा रहे हैं एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और राष्ट्रकूट शासकों के बारे में हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ा है, जैसे कि भाई राष्ट्रकूट राजवंश कौन सा राजवंश था, ये कहाँ के थे और राष्ट्रकूट शासक कौन कौन से थे, उनका इतिहास में क्या योगदान रहा, ठीक है, ये सब कुछ हम पहले पढ़ चुके हैं। ओके, तो चलिए पढ़ते हैं राष्ट्रकूट शासकों की कला का इतिहास। राष्ट्रकूट वंशी नरेश उत्साही निर्माता थे, ठीक है। चूंकि इस वंश के अधिकांश शासक शैव मतानुयायी थे, अतः उनके काल में शैव मंदिर एवं मूर्तियों का ही निर्माण प्रमुख रूप से हुआ था, जैसे कि ऐलोरा, एलिफैण्टा, जागेश्वरी, मंडपेश्वर जैसे स्थान कलाकृतियों के निर्माण के प्रसिद्ध केंद्र बन गए थे। ऐलोरा तथा एलिफैण्टा जो अपने वास्तु तक्षण के लिए विश्व प्रसिद्ध हो गए हैं। आप देखिएगा कई बार एग्जाम में ऐलोरा के बारे में पूछ लेते हैं, तो देखिएगा जो ऐलोरा है यह महाराष्ट्र प्रांत के औरंगाबाद में स्थित ऐलोरा नामक पहाड़ी पर 18 ब्राह्मण मंदिर एवं 4 जैन गुहा मंदिरों का निर्माण करवाया गया है यहाँ पर, ठीक है। राष्ट्रकूट कला पर चालुक्य एवं पल्लव कला शैलियों का प्रभाव स्पष्टतः परिलक्षित होता है। तो जो राष्ट्रकूट कला शैली है उस पर चालुक्य और पल्लव जो कला शैलियाँ हैं इनका प्रभाव दिखाई देता है। ऐलोरा के मंदिरों में कैलाश मंदिर अपनी अद्भुत शैली के लिए विश्व प्रसिद्ध है। इसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने अत्यधिक धन व्यय करके करवाया था। तो जो कृष्ण प्रथम है इसने कैलाशनाथ जो पर्वत मंदिर है इसका निर्माण करवाया था। यह प्राचीन भारतीय वास्तु एवं तक्षण कला का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। यह संपूर्ण मंदिर एक ही पाषाण को काटकर बनाया गया है। सर्वप्रथम एक विशाल शिला क्षेत्र को कठोर श्रम द्वारा उत्कीर्ण कर उसके चारों ओर का फालतू हिस्सा निकाल दिया गया तथा बीच का भाग जहां मंदिर बनना था छोड़ दिया गया। इस मध्यवर्ती भाग में ही मंदिर बनाया गया। निर्माण कार्य ऊपर से नीचे की ओर किया गया तथा स्थापत्य कार्य के साथ साथ मूर्तिकारी एवं अलंकरण भी किया जाता रहा। इस प्रकार स्तूपी से जगती अर्थात आधार तक के निर्माण की संपूर्ण योजना बनाकर उसे क्रियान्वित किया गया। मंदिर का विशाल प्रांगण 276 फुट लंबा तथा 154 फुट चौड़ा है। इसमें विशाल स्तंभ लगे हैं तथा छत मूर्तिकारी से भरी हुई है। मंदिर में प्रवेश द्वार, विमान तथा मंडप बनाए गए हैं। चौकी हाथी तथा सिंह पंक्तियों से इस प्रकार बनाई गई है कि ऐसा प्रतीत होता है कि इन्हीं के ऊपर देव विमान और मंडप टिके हुए हैं। मंडप की सपाट छत 16 स्तंभों पर आधारित है।
ठीक है, जो 4-4 के समूह में बनाए गए हैं। विमान दुतल्ला है। मंडप तथा विमान को जोड़ते हुए अर्धमंडप अथवा अंतराल बनाया गया है। विमान का 4 तल्ला शिखर काफी ऊंचा बनाया गया है तथा इसके 3 ओर प्रदक्षिणा पथ है। इसमें 5 बड़े देव प्रकोष्ठ बनाए गए हैं। शिखर पर स्तूपिका बनाई गई है। मंडप के सामने एक विशाल नंदी मंडप तथा उसके दोनों पार्श्वों में 2 ध्वज स्तंभ बनाए गए हैं, जो मंदिर को गरिमा प्रदान करते हैं। इसकी शैली मामल्लपुरम के रथों की शैली से अनुप्रेरित द्रविड़ प्रकार की है। मंदिर के समीप ही पाषाण काटकर एक लंबी पंक्ति में हाथियों की मूर्तियां बनाई गई हैं। मंदिर की वीथियों में भी अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां उत्कीर्ण की गई हैं। इनमें गोवर्धन धारण किए कृष्ण, भगवान विष्णु, शिव के विविध रूपों, महिषासुर का वध करती हुई दुर्गा, कैलाश पर्वत उठाए हुए रावण, रावण द्वारा सीता हरण तथा जटायु के साथ युद्ध आदि दृश्यों का अंकन अत्यंत कुशलतापूर्वक किया गया है। पाषाण काटकर बनाए गए मंदिरों में इस मंदिर का स्थान अद्वितीय है। कर्कराज के बड़ौदा लेख में इसे अद्भुत सन्निवेश कहा गया है। बताया गया है कि इसे देखकर देवलोक के देवगण अचंभित हो गए तथा इसकी शोभा को मानव निर्माण से परे बताया। कलाविद जो पर्सी ब्राउन है, इसकी तुलना मिस्री वास्तु तथा यूनानी पोसीडान मंदिर से करते हुए इसे प्रकृत शैल वास्तु का विश्व में सबसे विलक्षण नमूना मानते हैं। ऐलोरा के मध्य मंदिरों में रावण की खाई, देववाड़ा, दशावतार, लंबेश्वर, नीलकंठ आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। रावण की खाई का बाहरी बरामदा 4 स्तंभों पर आधारित है। इसके पीछे 12 स्तंभों पर टिका हुआ मंडप है। गर्भगृह के चारों ओर प्रदक्षिणा पथ है, जिसकी उत्तरी तथा दक्षिणी दीवारों पर अनेक पौराणिक आख्यानों एवं देवी देवताओं की मूर्तियों का चित्रण है। नृत्य करते हुए शिव तथा कैलाश पर्वत उठाए हुए रावण के दृश्य का सुंदर चित्रण है। दशावतार मंदिर का निर्माण 8वीं शताब्दी में दंतीदुर्ग के काल में हुआ था। ठीक है, तो जो दशावतार मंदिर है इसका निर्माण 8वीं शताब्दी में और ये दंतीदुर्ग के काल में हुआ था। ये दुतल्ला है तथा इसके द्वार पर नंदी मंडप बना है। अधिष्ठान में 14 स्तंभ लगे हैं। इसकी मूर्ति संपदा विपुल है। इसमें भगवान विष्णु के 10 अवतारों की कथा मूर्तियों में अंकित हैं।
तक्षण एवं स्थापत्य दोनों ही दृष्टि से यह मंदिर भी अति उत्कृष्ट है। कुछ रचनाएं भी रचित हैं। उत्तरी दीवार पर शिवलीला तथा दक्षिणी दीवार पर विष्णु का विविध रूपों में अंकन है। द्वार दो द्वारपालों की मूर्तियां हैं। द्वार पे दो द्वारपालों की मूर्तियां हैं। विष्णु द्वारा नृसिंह रूप धारण कर हिरण्यकश्यप का वध किए जाने का सुंदर चित्र बनाया गया है। गुफा के सम्मुख प्रांगण में एक ऊंचे चबूतरे पर नंदी पीठ बना है। मंडप के पीछे प्रदक्षिणा पथ सहित गर्भगृह है तथा द्वार पर द्वारपालों की मूर्तियां हैं। स्तंभ भव्य एवं सुंदर हैं। इन पर गणों की मूर्तियां बनाई गई हैं। 8वीं शताब्दी के अंत में सीता की नहानी गुफा की रचना की गई है। ठीक है, इसमें तीन और प्रांगण हैं। मुख्य प्रांगण में दोनों ओर दो देव प्रकोष्ठ बनाए गए हैं। इसमें 7 स्तंभों की पंक्तियां हैं। स्तंभ गोलाकार हैं तथा इनके सिरे गुंबदाकार बनाए गए हैं। गुफा द्वार पर दो विशाल सिंह बने हैं। प्रदक्षिणा पथ में बनी मूर्तियां काफी सुंदर हैं। शिव तांडव का दृश्यांकन सर्वोत्तम है। ऐलोरा की कुछ गुफाएं जैन मत से भी संबंधित हैं। इनमें इंद्र सभा और जगन्नाथ सभा उल्लेखनीय हैं। पहली दुतल्ला है जो एक विशाल प्रांगण में बनी है। इसमें एकात्मक हाथी, ध्वज स्तंभ तथा लघु स्तंभ हैं। इंद्र इंद्राणी की सुंदर प्रतिमाओं के साथ साथ इस गुहा मंदिर में जैन तीर्थंकरों जैसे कि शांतिनाथ, पार्श्वनाथ आदि की प्रतिमाएं बनाई गई हैं। गुफाओं के स्तंभ आधार मध्य तथा ऊपरी भाग क्रमशः चतुष्कोण तथा गोल बनाए गए हैं। सबसे ऊपर आमलक बना है। जगन्नाथ सभा का वास्तु विन्यास भी इंद्र सभा से मिलता जुलता है। अब देखिएगा एलिफैण्टा। तो चालुक्य स्थापत्य के नमूने एलिफैण्टा तथा जागेश्वरी से भी मिलते हैं। एलिफैण्टा में चालुक्यों के सामंत शिलाहार शासन करते थे। 9वीं शताब्दी के प्रारंभ में यहाँ सुंदर गुहाएं उत्कीर्ण की गई। मुख्य गुफा में एक विशाल मंडप है जिसके चतुर्दिक प्रदक्षिणा पथ है। वर्गाकार गर्भगृह में विशाल शिवलिंग स्थापित है। चबूतरे से गर्भगृह में जाने के लिए सीढ़ियां बनाई गई हैं। गर्भगृह के चारों ओर निर्मित देव प्रकोष्ठों में शिव के विविध रूपों की मूर्तियां बनी हैं। इनमें सर्वाधिक सुंदर महेश मूर्ति भारतीय कला की मूल्य धरोहर है। अब देखिएगा राष्ट्रकूट काल में मूर्ति और तक्षण कला कैसी थी। राष्ट्रकूट काल में वास्तु के साथ साथ मूर्ति अथवा तक्षण कला की भी उन्नति हुई। गुप्त तथा चालुक्य शैली से प्रेरणा लेकर कलाकारों ने सुंदर सुंदर मूर्तियां बनाई। ऐलोरा तथा एलिफैण्टा अपनी मूर्तिकारी के लिए सुप्रसिद्ध हैं। इस काल की शिव तथा विष्णु की मूर्तियां सर्वाधिक प्रसिद्ध हैं। ऐलोरा से शिव की तीनों शक्तियां जैसे कि उत्पत्ति, स्थिति तथा विनाश से संबंधित मूर्तियां मिलती हैं। इनका सौंदर्य एवं गठन उच्च कोटि का है।
पार्वती की मूर्तियां भी काफ़ी कलात्मक हैं। कैलाश मंदिर में रावण द्वारा कैलाश पर्वत उठाने तथा शिव का अनुग्रह करके उसे मुक्त करने संबंधी मूर्ति काफ़ी मनोहर है। रामेश्वर, दशावतार तथा कैलाश मंदिरों में नटराज शिव की मूर्तियां मिलती हैं। वाराह तथा नरसिंह रूपी मूर्तियां काफ़ी सुंदर एवं कलात्मक हैं। इसके अलावा कमलासना, लक्ष्मी, महिषमर्दिनी, दुर्गा, सप्तमातृकाओं आदि की मूर्तियां भी भव्य एवं सुंदर हैं। दशावतार गुफा में बनी मकरारूढ़ गंगा की मूर्ति उत्कृष्ट है। एलिफैण्टा की मूर्तियां मूर्ति शिल्प के चरमोत्कर्ष को सूचित करती हैं। यहाँ की गुफा में शिव, ब्रह्मा, विष्णु, सूर्य, इंद्र, यम, गणेश, स्कंद आदि की मूर्तियां बनाई गई हैं। शिव के विविध रूपों एवं लीलाओं से संबंधित मूर्तियां काफ़ी अच्छी हैं। उत्तरी द्वार के सामने जग प्रसिद्ध त्रिमूर्ति है, जो समस्त राष्ट्रकूट कला की सर्वोत्तम रचना है। पहले ऐसा समझा गया था कि वह ब्रह्मा, विष्णु एवं शिव की संयुक्त प्रतिमा है, जिनकी गणना त्रिदेव में की जाती है, किंतु जे.एन. बनर्जी ने इस अवधारणा का खंडन करते हुए मूर्ति का तादात्म्य शिव के तीन रूपों शांत, उग्र तथा शक्ति से करते हुए इसे महेश मूर्ति की संज्ञा दी है। यह 17 फीट 10 इंच ऊंची है। इसका केवल आवक्ष तक का भाग दिखाया गया है। बीच का मुख शिव के शांत, दाईं ओर का मुख रौद्र तथा बाईं ओर का मुख जो नारी मुख है, शक्ति रूप का प्रतीक है। कलाकार को विविध विरोधी शक्तियों को कला में मूर्त रूप देने में आशातीत सफलता मिली है। अब देखिएगा ऐलोरा की चित्रकला। वास्तु तथा दक्षिण के साथ साथ ऐलोरा चित्रकला का भी महत्वपूर्ण केंद्र है। अपनी चित्रकारी के कारण कैलाश मंदिर को रंग महल भी कहा जाता है। दुर्भाग्यवश यहाँ के अधिकतर चित्र नष्ट हो गए हैं या फिर फीके पड़ गए हैं, जो भी दिखते नहीं हैं। ऐलोरा के चित्र जैन तथा ब्राह्मण धर्मों से संबंधित है, जिन्हें 7वीं से 11वीं शताब्दी के बीच तैयार किया गया था। कैलाश मंदिर में की गई चित्रकारियाँ उत्तम कोटि की हैं। मंडप की छत पर नटराज शिव का चित्र है, जिसमें उनकी 10 भुजाएं दिखाई गई हैं। देवमंडल देवियों के साथ शिव को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए प्रदर्शित किया गया है। इंद्र सभा में पार्श्वनाथ तथा अन्य तीर्थंकरों के चित्र बनाए गए हैं। इनके मुखमंडल की शांत भावना दर्शनीय है। गरुड़ पर आसीन विष्णु के दोनों ओर लक्ष्मी तथा भूदेवी का अंकन है। चित्रों के माध्यम से शिव की विविध लीलाओं को दिखाया गया है। चित्रों में चटक रंगों की प्रमुखता है तथा रेखाओं का उभार प्रभावपूर्ण है। बारीक नक्काशी के उदाहरण मिलते हैं। स्तंभों पर बने वृक्षों एवं लताओं के चित्र अनुपम हैं। विद्याधरों की उड़ती पंक्ति तथा विद्याधर दंपति के चित्र मनोहर हैं।
ऐलोरा मंदिरों की दीवारों पर जो चित्र मिलते हैं उनसे सूचित होता है कि मंदिरों के निर्माण के बाद उन्हें सुंदर चित्रों से अलंकृत किया जाता था। चित्रकला पर अजंता का प्रभाव है, किंतु शैली भिन्न प्रकार की है। राष्ट्रकूट चित्रकला में अजंता चित्रकला जैसे भाव तथा सौंदर्य नहीं मिलते हैं। चित्रों के नष्ट हो जाने तथा धूमिल पड़ जाने के कारण ऐलोरा चित्रकला का सही मूल्यांकन संभव नहीं है। इस प्रकार राष्ट्रकूट राजाओं के संरक्षण में कला एवं स्थापत्य के विविध अंगों का पूर्ण एवं सम्यक विकास हुआ। राष्ट्रकूट स्थापितों एवं शिल्पियों ने अपनी पूर्वकालीन एवं समकालीन अनेक कला शैलियों को ग्रहण कर अपनी अनुभूति तथा कौशल को उसमें सम्मिलित करके वास्तु एवं तक्षण को नया आयाम दिया। उनकी कृतियों में गुप्त युग की अपेक्षा अधिक विशालता, अलंकरण एवं चमत्कार दृष्टिगोचर होता है। अनेक कला समीक्षक तो राष्ट्रकूट वास्तु एवं स्थापत्य को ही भारतीय कला का स्वर्णिम अध्याय निरूपित करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में हमने राष्ट्रकूट जो शासक हैं उनकी कला के बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आए तो आप लाइक और शेयर करें। आपके पास जो भी सुझाव है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।